है गाइस वरकम बैक टू माई चैनल कूक अंक्लीनूइट संगीता आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक लेस भेनिला स्पॉंज केक एक केक मैंने कोई मेजरिंग काप से नहीं बनाया है यह जो घर में सिंपल कॉफी मॉक और चाय का जो काप होता है उससे हमने बन कार्मेंट लेकि हमने इसको काट लिए हैं ऐसे लगाने से अगर बटर पेपर अगर यूज नहीं कर रहे हैं तो केक आपका बहुत इजी ली अनमोल्ड हो जाता है केक बेस में चुपकता नहीं है अब इसके उपर हम वाल ब्रश कर देंगे बेस में और जो साइट वाल है उसमें भी हमने वाल ब्रश करेंगे अच्छा से ऐसे वाल ब्रश करने से एक बहुत इजी ली निकालाता है और इसके उपर हम थोड़ा सा माइदा स्प्रिंकल कर देंगे और इसका चारू तरफ अच्छा से ऐसे फैला देंगे गोल गोल करके जिसमें चारू तरफ माइदा लग जाए अब एक्स्ट्र जो माइदा है उसे हम इसको निकाल देंगे एक्स्ट्र माइदा रखना नहीं है ये देखे चारू तरफ मेरा अच्छा से लग गया है इस पैन में अब पैन मेरा केक के लिए एकदम रेडी हो चुका है अब इसे हम एक साइड में रख देंगे एक बाउल में हम देखे ये जो मग है सिंपल जो चाय का मग इस मग का पूरा भर के हमने लिए है लग भग 100 ml के आसपास हमने लिए है दही और जो हमने जो कफी मॉक लिए है इस कफी मॉक का आधा मॉक हमने लिए है शुगर इस शुगर को हमने पाउडर बना लिए इसलिए इसका भाल्यूम थोड़ा ज़ादा हो गया है मैंने लिए है आधा काप शुगर यह जो बड़ा बड़ा काफी माग आता है उस काफी माग का आधा काप और जो सिंपल चाय का काप है यह देखें यह सिंपल चाय का काप का एक काप हमने दही लिया और एक काप पुरा भर के नहीं थोड़ा सा हमने खाली रखे हो आपने देखाई है वीडियो में और इसी उसी काप काई जितरा हमने दही लिए है उत्रा ही हमने लिए है रिफाइन ओयल कोई भी ओयल आप ले सकते हैं रिफाइन ओयल ले सकते हैं मास्टर ओयल नहीं रिफाइन ओयल जिस ओयल में ज्यादा स्मेल ना हो ऐसे ओयल आप ले सकते हैं और इसे हम एक हैंड बीटर करेंगे बहुत अच्छा से भीट करना है एकदम 15 तक हम लगातार भीट करेंगे जितのは अच्छा साप का केक पणब करेंगे उत्हां यह अच्छा पा केकग पनिगा क्या है इस पेटर को आपको अच्छा से तयार करना है यह बेटर जितना अच्छा से बनेगा अपका केक उत्रही अच्छा सौफ्ट बनेगा आप देखिए एक काफी मॉक का एक मार्ग बोल सकते हैं थोड़ा सा हमने बाकी रखे हैं और इसका लगभग 200 ग्राम के आसपास है मैदा और हमने लिये हैं वन टीस्पून बेकिंग पावडर और हब टीस्पून बेकिंग सोडा ये टीस्पून भी मेरा जो डबबा डूबी हम खरीते हैं कीचेन में उसी डबबा का एक बड़ा जो स्पून मिलता है उसमें उसी का स्पून हमने यूज किया है उसमें बड़ा वला एक ले लिया है एक छोटा वला ले लिया है तो उसमें हो जाता है हमने इस सारे बैटर को 4 बार छाण लिए है इसे छाणना ज़ोरूरी है अब इधर गैस में हमने कढाई रख दिये हैं उसके उपर हमने रख दिये है नमक, एक खाने वाला नमक है उसको अच्छा से बिचा दिये हैं और इसके उपर एक रैक रख दिये हैं, क्योंकि हमें केक टीन एक दार डारेक्ट नमक के उपर नहीं रखना है, नमक इसलिए रखना है जो इसके जो टेंपरेचर है, equally distribute होगा, और इसको हम ढखके, इसको हम प्रिहिट कर लेते हैं, अब इस बैटर में हम जो ड्राइ इंग्रीडियन्ट है, वो सब डालेंगे, उसे पहले हम डाल देंगे, वन टीस्पून वेनिला एसंस, वेनिला एसंस डालने से केक का जो स्मेल बहुत अच्छा सा आता है, और इस टाइम आब इलाची का पाउडर भी डाल सकते हैं, इलाची से हम मिक्स कर देंगे, अब इसमें हम डाल देंगे, वन फोर्थ टीस्पून नमक, नमक डालने से केक का टेस्ट अच्छा आता है, इसमें हम डाल देंगे, जो ड्राइ इंग्रीडियन्ट है, उसको हम तीन हिस्सों में डालेंगे, फास्ट हम डालेंगे, थोड़ा थोड़ करके mix करना है नहीं तो यह अच्छा से mix नहीं होगा और बहुत धीरे-धीरे हमको यह mix करना है क्योंकि इसमें जो air bubbles आता है वो खराब ना हो जाए इसलिए बहुत धीरे-धीरे से mix करना है जितना धीरे हम इसे mix करेंगे केक उत्रहीं स्पॉंजी उतना ही soft उतना ही फूलेगा यह अच्छा बनता है अगर जादा करेंगे तो उतना अच्छा केक फूलेगा नहीं देखिए दोनों तरफ चारू तरफ गोल करके बीज में ऐसे काटके इसे गोल बनाएंगे इसका सारे हमने डाल दिये हैं और धिरे धिरे इसे हम चलाएंगे ऐसे यह देखिए टाइट हो रहा है इस ताइम हम डालेंगे मिल्क थोड़ा थोड़ा करके हमें इसमें मिल्क डालना है ज्यादा एक साथ नहीं डालना है नहीं तो इसका बैटर पतला हो जाएगा फिर प्रॉब्लिम होगा इसलिए थोड़ा थोड़ा मिल्क डालना है इसमें ज्यादा मिल्क का जुरूत नहीं पड़ता है हाप कप मिल्क इस बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना है और एकदम ठीक भी नहीं होना है फिर थोड़ा-थोड़ा हम मिल्क एड़ करके इसको एड़्जस्ट कर लेंगे यह देखिए इसका कंसिस्टन्सी ऐसे होना चाहिए उपर से अगर इसको हम गिराएंगे तो ऐसे रूख रूख के गिरेगा यह एकदम फाफेक्ट बैटर है रिबन कंसिस्टन्सी होना चाहिए अब हम इस मोल में डाल देते हैं चारू तरफ फ्ला देंगे ऐसे देख रहें रिबन की तरह गिर रहा है चारू तरफ ऐसे फ्लाएंगे अब हम देखेंगे जो कड़ाई मेरा प्री हीट हो गया है इसे हम खोलेंगे और यह जो केक पैन है इसके हम दो तीन बार टैप कर लिए है टैप करने के बाद इसे हम कड़ाई के उपर रख देंगे इसको tap करना जुरूरी है नहीं तो इसका जो air bubble से इसमें रह जाता है दो तीन बार tap करने से इसका air bubble से निकल जाता है अब इसको हम ढग देंगे ढग के हम 45 minutes minimum medium to low gas पे इसको पकाएंगे after 45 minutes मैं इसको देखूंगी एक बार मेरा कढ़ाई बड़ा है इसलिए इसमें थोड़ा time जादा लगता है जिसका कढ़ाई छोटा है तो इसमें कम time लगेगा वो depend करता है आपका कढ़ाई कैसे होता है यह देखिए मैंने एक चक्कु देखे देखा हलका सा लगा हुआ है मेरेको लगता है दो-तीन मिनिट और पकेगा तो दो-तीन मिनिट मैं और एक बार ढग दुँगी केक अच्छा से बेख हुआ है देखके ही लग रहा है अब 50 मिनिट बाद मैं इसको और एक बार देख रही हूँ आप एकदम देखिए एकदम क्लियर निकला है इसमें कुछ लगा नहीं है और एक बार हम कंफर्म कर लगते हैं हाँ एकदम परफेक्ट है अब गैस हम बंद कर देंगे और इस केक तीन को निकाल लेंगे इसे बहुत साबधानी से निकालना रहता है इस ताइम हाथ बहुत जलने लगता है कि कोई इस ताइम कड़ाई आपका बहुत गरम रहता है अब हम एक चाकू से साइड साइड ऐसे धिला कर देंगे साइड साइड ऐसे घुमाएंगे तो यह अपने आप निकल जाएगा ऐसे भी यह अपने आप छोड़ने लगता है और केक को बिल्कुल हमने ठंडा कर लिए है केक को ठंडा करना जोरीरी है नहीं तो केक अच्छा से निकलेगा नहीं और ऐसे उल्टा करके हलका साइड टाप कर देंगे धिरे धिरे तो केक बहुत इजिली निकल आएगा यह देखिए अलुमिनियम फॉइल देने से क्या होता है ना केक नीचे से जलता नहीं है एकदम अच्छा से निकल आता है यह देखिए केक बहुत अच्छा से बेक हुआ है कलर देख रहे हैं एकदम बहुत अच्छा से बेक वाला कलर आया है परफेक्ट कलर है यह इसका बे यह दिखिए केक कितना सॉफ्ट वना है मैं हाथ से फ्रेश करूं तो आपको पता चल रहा होगा अब इसे हम पलड लेंगे इसका सॉफ्टनेस आपको पता चल रहा होगा यह दिखिए कितना सॉफ्ट बना है यह स्पॉंजी भी बहुत है इस केक को हमने काट के भी आपको दिखा देते हैं यह देखिए दिखिए दिख रहा है ना कितना सॉफ्ट बना है यह दिखिए मैं प्रेस करके दिखा रही हूँ अगर आपको मेरा यह रेसिपी अच्छा लगा होगा अगर आपको मेरा यह रेसिपी अच्छा लगा तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए आप मेरे जैसे ऐसे मेजरमेंट का केक बनाएंगे तो आपका भी केक एकदम पर्फेक्ट, सॉप्ट और स्पॉंजी बनेगा हम फिर मिलते हैं और एक निव वीडियो के साथ तब तक के लिए टाडा